नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल SUCCESS KEY92 में। साथियों, आज के इस वीडियो में हम लोग बातचीत करेंगे Geography, बेसिक चीजें जानेंगे Geography का, खास करके बिहार के संदर्भ में जानेंगे, जो आपको BPSC exam से लेकर के बिहार प्रधान शिक्षक प्रधानाध्यापक के एग्जाम में काफी महत्वपूर्ण जो है सो साबित होने वाला है। चूंकि साथियों अभी जो है सो आगामी जितने भी प्रतियोगिता परीक्षा है, खास करके चाहे बिहार दरोगा हो, बिहार पुलिस हो, जो भी हो, सबके लिए आपको यह वीडियो पूरी तरीके से समझ लीजिए रामबाण साबित होने वाला है। साथियों एक बात और जान लीजिए कि प्रधान शिक्षक प्रधानाध्यापक का जो है लाइव क्लास एकदम जारी है। अगर आप लोग क्लास से ज्वाइन करना चाहते हैं तो दो नंबर आपको उपलब्ध करा देते हैं, जिसमें आपको हम eight nine six nine zero nine four one zero three और दूसरा नंबर आपका हो जाता है अस्सी इक्यावन छत्तीस उनचालीस और सड़सठ। इन दोनों में से किसी नंबर पर आप व्हाट्सअप करके मैसेज करिए और पूरी तरीके से जो है सो मटेरियल आप अपने लिए प्रोवाइड करा लीजिए, खास करके प्रधान शिक्षक प्रधानाध्यापक से संबंधित पूरा मटेरियल अभी जो है सो प्रोवाइड कराया जा रहा है। देखिए अगला हम पहले पहले शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से, तो जल्दी जल्दी से आप लोग वीडियो को थोड़ा सा लाइक कर दीजिए। पहला प्रश्न हमारा कहता है अक्षांशीय विस्तार के बारे में। देखिए बिहार का जो अक्षांशीय विस्तार है वो चौबीस डिग्री, चौबीस डिग्री बीस मिनट और पचास सेकंड से लेकर के सत्ताईस डिग्री इकतीस मिनट पंद्रह सेकंड के बीच है। यानी चौबीस से सत्ताईस याद रखिएगा, चौबीस से सत्ताईस मात्र तीन जो है सो तीन डिग्री का अंतर है। चौबीस डिग्री से सत्ताईस डिग्री तक उत्तरी अक्षांश में अक्षांशीय विस्तार है। लेकिन अगर बात कर लेते हैं यहीं पर देशांतरीय विस्तार का, तो वो तिरासी डिग्री से लेकर के अट्ठासी डिग्री तक है। तिरासी डिग्री से, से लेकर के तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकंड से लेकर के अट्ठासी डिग्री सत्रह मिनट चालीस सेकंड तक जो है सो ये आपका पूर्वी देशांतर में है। तो ये आपका हो गया उसका। अब आज के इस वीडियो में हम लोग पूरी तरीके से जानेंगे कि वन का, वन के बारे में भी जान लेंगे, ठीक है, वन के बारे में जानेंगे, भौगोलिक जो क्षेत्र है पूरी तरीके से बिहार की स्थिति भौगोलिक जो है उसके बारे में जानेंगे, साथ ही साथ जो है सो अभ्यारण्य के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो इसलिए पूरी तरीके से समझ लीजिए, महत्वपूर्ण वीडियो है और बहुत सारे प्रश्न यहाँ से पूछे जाने की संभावनाएं हैं। दूसरा देखिए आकृति कैसा है, तो आकृति जो है सो बिहार का वो आयताकार है। वन लाइनर क्वेश्चन है आज का। देखिए अगर देखिए क्षेत्रफल अगर बात कर ले, क्षेत्रफल की बिहार के चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। कई बार जो है सो हमने चर्चा भी किया है इसका, चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर जो है बिहार का क्षेत्रफल है। लेकिन लंबाई की अगर यहीं पर बात कर ले, लंबाई जो है देख लीजिए उत्तर से दक्षिण की दिशा में, उत्तर से दक्षिण दिशा में आपको तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर है, उत्तर दक्षिण में कम है, लेकिन पूरा पश्चिम में जो है सो चार सौ तिरासी किलोमीटर है, ठीक है। ध्यान रखिएगा आयताकार है, चूंकि जब एक एक जो लंबाई हो जाएगी वो थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा और एक कम हो जाएगा, तो इसको हम आयताकार कहते हैं। तो ये आयताकार भी है, इसकी आकृति आयताकार है। लंबाई हो गया आपका उत्तर से दक्षिण में तीन सौ पैंतालीस और चौड़ाई हो गया चार सौ तिरासी किलोमीटर। देखिए औसतन ऊंचाई की अगर बात कर रहे थे तो समुद्र फीट, समुद्र तल से ये बावन दशमलव सात तीन मीटर है, लेकिन वही फीट में अगर बात करें तो एक सौ तिहत्तर फीट के आसपास है, एक सौ तिहत्तर फीट, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगर समुद्र तल से ऊंचाई अगर प्रश्न पूछ दे तो ऊंचाई समुद्र तल से ऊंचाई अगर मीटर में तो बावन दशमलव सात तीन मीटर हो जाता है, लेकिन ऊंचाई अगर पूछ दे आपको फीट में तो एक सौ तिहत्तर फीट होता है। हमारा है देखिए कि अगला जो कहता है वो सीमाएं के बारे में। सीमाएं जो है अर्थात सीमा का मतलब हो जाता है कि जो बिहार की जो चौहद्दी है, बिहार की जो स्थिति है, उसके चारों तरफ कौन कौन से जो है सो राज्य लगते हैं। तो बिहार की अगर बात कर ले तो उत्तर में तो नेपाल हो जाता है, ये नेपाल देश है।
नेपाल लग जाता है जो सात जिलों के साथ सीमा बनाती है, ठीक है। अब देखिए दक्षिण की अगर बात करें तो झारखंड है, दक्षिण में झारखंड है, ये चौहद्दी तो सभी लोगों को पता ही रहता है। उत्तर में नेपाल, पूर्व में पश्चिम बंगाल, दक्षिण में झारखंड और पश्चिम में जो है सो उत्तर प्रदेश है। तो यार दक्षिण में आपका झारखंड नौ जिलों के साथ सीमा बनाती है, लेकिन पूर्व में पश्चिम बंगाल जो है मात्र तीन जिलों के साथ सीमा बनाती है। अब देखिए पश्चिम में उत्तर प्रदेश है, वो भी सात जिलों के साथ। दो ध्यान रखिएगा, नेपाल और उत्तर प्रदेश साथ साथ हो गया और बाकी जो बच गया झारखंड बेसी यानी ज़्यादा झारखंड अलग हुआ, चूंकि दो हज़ार ईस्वी में अलग ही हुआ है, तो झारखंड आपका नौ जिलों के साथ और पश्चिम बंगाल सबसे कम यानी तीन जिलों के साथ सीमा बनाती है। लेकिन बिहार की अगर बात कर ले, अगले अगले टॉपिक में हम लोग बिहार की मानसून कैसा होता है, तो बिहार का मानसून जो मानसून जो है आपका, सॉरी जलवायु जो है वो मानसूनी जलवायु है। कैसा है? वो मानसूनी जलवायु है। अगर वर्षा की स्थिति की बात करें तो एक सौ बारह सेंटीमीटर हो जाता है, एक सौ बारह सेंटीमीटर औसत वर्षा होती है। अगर बात कर ले शुद्ध बोया हुआ खेत, देखिए कितने क्षेत्र में बोया जाता है, तो ये लगभग छप्पन लाख के आसपास, छप्पन लाख चौरानवे हज़ार के आसपास जो है यानी क्षेत्र है जो हेक्टेयर में छप्पन लाख हेक्टेयर के आसपास जो है ज़मीन में शुद्ध बोया जाता है, जो कि साठ प्रतिशत के आसपास हो जाता है। साठ दशमलव अड़तालीस प्रतिशत क्षेत्र जो है बिहार का जो भौगोलिक क्षेत्र है उसमें साठ प्रतिशत में क्या होता है कि खेती की जाती है। अगर कि कृषि कार्य के लिए अगर बात कर लें, कृषि कार्य के लिए अगर बात कर लें तो कृषि कार्य में यानी सॉरी गैर कृषि कार्य में यहाँ पर सोलह सोलह लाख पैंतीस हज़ार लगभग हेक्टेयर के आसपास में आपका गैर कृषि कार्य होते हैं। गैर कृषि कार्य का मतलब ये भी कह सकते हैं आपको शहर बना हुआ है, फैक्ट्री लगी हुई है, ये सब गैर कृषि कार्य में आ जाता है, ठीक है। अब यहाँ सत्रह दशमलव सैंतीस प्रतिशत हो जाता है हेक्टेयर में, सत्रह दशमलव सैंतीस प्रतिशत टोटल हो जाता है इसका जो गैर कृषि कार्य में। उसर और गैर कृषि योग्य भूमि जहाँ पर मान लीजिए कुछ नहीं होता हो ऐसा, तो वो चार लाख छत्तीस हज़ार के हेक्टेयर के आसपास में जो भूमि पूरी भूमि का चार प्रतिशत है, चार प्रतिशत, चार दशमलव चौंसठ प्रतिशत है, चार प्रतिशत है। चारागाह के लिए अगर बात कर ले, चारागाह के लिए बहुत ही कम जगह बचा है पूरी तरीके से, या तो खेती हो जाती है, नहीं तो मकान बने हुए हैं, या नहीं तो मतलब फैक्ट्री लगे हुए हैं, या कुछ भी जो भी है कुछ न कुछ वहाँ पर लगा हुआ है। चारागाह के लिए मात्र zero point one nine percent जो है सो जगह बचा हुआ। विविध पेड़ पौधे यदि बगीचा की बात करें तो दो लाख तीस हज़ार हेक्टेयर में आपको पेड़ पौधे भी है, दो लाख, लेकिन बहुत ही कम कह सकते हैं इसको, दो दशमलव चार पाँच प्रतिशत मात्र वन लगे हुए हैं। वनों की संख्या में और बढ़ाने की आवश्यकता है। अब देख लीजिए अगला है बाढ़ प्रभावित क्षेत्र। तो यहाँ देखिए आपने देखा था उधर कि लगभग चौवन या छप्पन छप्पन हेक्टेयर में आपको छप्पन लाख हेक्टेयर में पूरी तरीके से क्या होती है कि खेती की जाती है, लेकिन चौंसठ लाख जो है हेक्टेयर बाढ़ प्रभावित है। ये सबसे बड़ी बातें हैं। बाढ़ की समस्याएं खास करके उत्तर बिहार में बहुत ज़्यादा बना रहता है, हमेशा से बाढ़ की समस्याएं से उत्तर बिहार जो है जूझता रहता है। प्रत्येक वर्ष कहीं न कहीं कभी न कभी बाढ़ आती ही आती है और उसका पूरी तरीके से नुकसान झेलना पड़ता है। देखिए बिहार की संरचना की अगर बात कर लेते हैं, संरचना में यहाँ देखिए चार प्रकार से आपको जो है चट्टान की बात की गई है। चार प्रकार की चट्टान में धारवाड़ चट्टान है, विंध्यन समूह है, टर्शियरी है और क्वाटरनरी है, ठीक है। तो इन चारों चट्टानों की बात कर लेते हैं, कौन से चट्टान किस जिलों से संबंधित है, इसका थोड़ा सा आप लोग जो है सो रोड मैप तैयार जरूर कर लीजिएगा, ध्यान रखिएगा। ये ऑब्जेक्टिव में पूरी तरीके से पूछी जाती है हमेशा, BPSC जो है सो ऐसे प्रश्न को उठाती भी है।
तो यानी प्रश्न यह है कि धारदार चट्टान पूछेगा निम्न में से किस जिला में नहीं है, चार ऑप्शन या तीन ऑप्शन इसमें से दे देगा, एक जिला रोहतास दे देगा। तो ये ध्यान रखना है कि रोहतास, कैमूर दो ऐसे जिले हैं जहां पर विंध्यन समूह की चट्टान पाई जाती है। पश्चिम चंपारण में टर्सियन टर्सियरी जो है सो चट्टानें पाई जाती है, लेकिन धारवाड़ जो है नवादा, जमुई, आपका गया, मुंगेर, बांका, इन सब में पाया जाता है। लेकिन क्वाटरनरी काली चट्टान की बात करें तो गंगा के मैदानी भागों में। देखिए याद करना कितना आसान है। क्वार्टरी अगर कहे क्वाटरनरी काली चट्टान की अगर बात करें तो सीधा बात है काला चट्टान गंगा नदी के मैदान में, यानी गंगा में, गंगा के मैदानी भागों में। टर्सियरी पूछा जाए तो पश्चिम चंपारण मात्र एक है, एक एक करके बढ़ते जाएंगे। और विंध्यन पूछा जाएगा तो कैमूर रोहतास याद रखना है। उसके बाद जो बच गया उसमें आपको धारवाड़ याद रखना है, धारवान चट्टान हो जाएगी। ठीक है, आगे बढ़ते देखिए बिहार में वन की स्थिति की थोड़ा सा देख लेते हैं, समीक्षा कर लेते हैं। बिहार में वन की स्थिति जो है, पूरा क्षेत्रफल तो आपने जान आपने देख ही लिया कि चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, लेकिन इसमें अगर बात कर ले कुल वन क्षेत्र का तो सात हज़ार दो सौ अट्ठासी किलोमीटर मात्र है, मात्र सेवन सेवन सात हज़ार मात्र है, चौरानवे हज़ार में सात हज़ार स्क्वायर किलोमीटर पर जो है सो क्या है वन लगा हुआ है। अब ये वनों का प्रतिशत कितना हो गया तो सात प्रतिशत हो गया, सात प्रतिशत, सात दशमलव सात चार प्रतिशत पूरा याद रखिएगा वनों की जो है सो प्रतिशत मात्राएं बिहार में है। इसको बढ़ाने की आवश्यकता है, बढ़ेगा तो प्रदूषण धीरे धीरे घटेगा। लेकिन प्रदूषण भी अब कहाँ से घटने वाला है, हर बच्चे जो मतलब जितने भी लोग होते हैं, अब पहले शादी करने के लिए सबसे पहले कोई छोटा मोटा कोई डिमांड नहीं, पहले डिमांड हो जाता है मोटरसाइकिल हमें चाहिए चाहिए। अब तेल का रफ्तार नहीं देखेगा, तेल भरा पाए या ना भरा पाए ये नहीं देखेगा, लेकिन मोटरसाइकिल तो चाहिए ही चाहिए, ये सबसे बड़ी बात है। मोटरसाइकिल ले करके घर में रखेगा आराम से, तो ये और कभी कभी मतलब चढ़ा भी करता है, लेकिन नहीं के बराबर ही लोग चढ़ रहे हैं। लेकिन जो भी लोग मोटरसाइकिल ले लिए हैं तो उसका कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा लोग दुरुपयोग भी कर रहे हैं, खास करके मोटरसाइकिल का दुरुपयोग लोग कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर ध्यान रखना है, खैर उन सब चीज़ों को हमें नहीं ध्यान रखना, हमें ध्यान ये रखना है कि वन प्रतिशत कितना है, सात दशमलव सात चार प्रतिशत। अति सघन वन की अगर बात करें दो सौ अड़तालीस स्क्वायर किलोमीटर में अति सघन वन है, अति सघन मतलब बहुत ज़्यादा वन है दो सौ अड़तालीस स्क्वायर किलोमीटर में। लेकिन राज्य में संरक्षित वन का क्षेत्रफल अगर बात कर लें, संरक्षित वन का क्षेत्रफल जो है सो बत्तीस सौ आठ स्क्वायर किलोमीटर हो जाता है संरक्षित वन का क्षेत्रफल, संरक्षित वन का क्षेत्रफल बत्तीस सौ आठ स्क्वायर किलोमीटर। राज्य में गैर संरक्षित वन का अगर बात कर ले, गैर संरक्षित वन मतलब छिहत्तर दशमलव तीन किलो स्क्वायर किलोमीटर हो जाता है। अब बात करें तो थोड़ा सा पार्क का देख लीजिए, राष्ट्रीय पार्क की बात कर ले तो एक, एक है मात्र वाल्मीकि नगर पार्क। ठीक है, आप लोग कमेंट में हमें ये बताइए कि वाल्मीकि नगर पार्क जो है वो किस आ, मतलब जो है सो जिले में है, किस जिले में है वाल्मीकि नगर पार्क। अब वन्य जीव अभ्यारण्य की अगर बात करें तो ग्यारह वन्य जीव अभ्यारण्य है, कितने, ग्यारह वन्य जीव अभ्यारण्य। सर्वाधिक अगर वन क्षेत्र वाला बात है तो देख लीजिए कैमूर और पश्चिम चंपारण में सबसे ज़्यादा जो है सो वन वन पाया जाता है। किस जिले में अगर पूछेगा आपको किस जिले में सबसे अधिक वन पाया जाता है तो कैमूर और पश्चिम चंपारण, कैमूर और पश्चिम चंपारण। सबसे कम वन कहाँ पाया जाता है तो शेखपुरा और शिवहर, दोनों सेम है, सेम ध्यान रखिएगा, शिवहर शेखपुरा, शिवहर शेखपुरा, सौ से शिवहर, सौ से शेखपुरा, न्यूनतम वन, बहुत कम वन पाया जाता है कहाँ, शिवहर में और शेखपुरा में। देखिए अगर वन का प्रकार अगर देख ले वन, तो दो प्रकार के वन पाए जाते हैं, जिसमें एक हो जाता है आपको आर्द्र पर्णपाती, दूसरा हो जाता है शुष्क पर्णपाती। दो प्रकार के वन पाए जाते हैं, आर्द्र पर्णपाती और शुष्क पर्णपाती, ठीक है। बिहार में वनों का प्रकार हो गया आर्द्र पर्णपाती और शुष्क पर्णपाती। देखिए आर्द्र पर्णपाती के कौन कौन से वन हो जाते हैं, अगर आर्द्र पर्णपाती की बात कर ले तो यहाँ पर आपका हो जाता है शीशम, सेलम, साल, खैर। जो खैर होता है, खैर आप देखते ही हैं पूजा पाठ में भी उपयोग में आता है। शीशम सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, जिसका जो है सो बहुत ज़्यादा लोग यूज करते हैं घरों में, चौखट, खिड़की, केवाड़ी तक था जी, बहुत सारी चीज़ों में यूज करते हैं। काफ़ी जो है सो मजबूत होता है, मजबूत माना जाता है। और साल की अगर बात कर ले तो ये भी जो है सो आजकल काफ़ी जो है सो इसकी भी चर्चा होती है, काफ़ी बिक्री इसकी भी हो रही है। मतलब ये जो वन है आर्द्र पर्णपाती वन है। अब बात करें शुष्क पर्णपाती में तो महुआ, आम, कटहल, जामुन, ये जो है महुआ, आम, कटहल, जामुन, देख लीजिए ये सारे फलदार पौधे हैं, इसको शुष्क पर्णपाती वन हम कह सकते हैं। शुष्क, शुष्क पर्णपाती में सारे फलदार। अब देखिए वन्य जीव अभ्यारण्य की बात कर लेते हैं। अभी देखिए हम लोग की ग्यारह वन्य जीव अभ्यारण्य पाए जाते हैं। अब ग्यारह का नाम देख लेंगे आगे। देखिए वाल्मीकि नगर उद्यान ये पश्चिम चंपारण में पाया जाता है। वाल्मीकि आश्रयणी देखिए ये भी पश्चिम चंपारण में, तो पश्चिम चंपारण में दो हो गए, एक वाल्मीकि नगर राष्ट्रीय उद्यान, एक वाल्मीकि जो है सो आश्रयणी जो है हो गया, ठीक है। तो दो अभ्यारण्य आपको हो गए जो कहाँ, तो पश्चिम चंपारण में। अब देखिए एक गया में है, गौतम बुद्ध से संबंधित जो है सो गया है, बौद्ध गया, तो गौतम बुद्ध अभ्यारण्य कहाँ हो जाएगा, गया हो जाएगा, इसको तो आराम से याद रख सकते हैं। अब भीम बांध अभ्यारण्य देखिए, तो भीम बांध अभ्यारण्य आपको मुंगेर में है, भ से भीम, म से मुंगेर, ऐसे भी ध्यान में आप रख सकते हैं। तो भीम बांध कहाँ है, तो मुंगेर में है। विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य कहाँ है, तो ये भी देखिए भागलपुर में है, तो इसको भी आप पकड़ सकते हैं, विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन भागलपुर, गंगा डॉल्फिन भागलपुर, ठीक है। तो ये देख लीजिए कैमूर अभ्यारण्य, तो ये तो कैमूर अभ्यारण्य रोहतास में है। सबसे बड़ा अभ्यारण्य अगर बात करें बिहार का है तो वो कैमूर अभ्यारण्य है, और सबसे बड़ा है ये, और कहाँ पर है, तो रोहतास में कैमूर अभ्यारण्य। ये नहीं जी कैमूर देखे और कैमूर में हम टिक लगा देंगे जिला में, तो याद रखिएगा रोहतास में, ठीक है, कहाँ पर, रोहतास में। देखिए पंत अभ्यारण्य कहाँ पर है, तो नालंदा में। नालंदा में पंत अभ्यारण्य कहाँ पर है, नालंदा में, पंत अभ्यारण्य नालंदा में। परमार डॉल्फिन अभ्यारण्य की अगर बात करें तो अररिया में। परमार डॉल्फिन कहाँ पर है, अररिया में। परमार डॉल्फिन अभ्यारण्य अररिया में। कांवर पक्षी विहार, देखिए कांवर पक्षी विहार बेगूसराय, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये पूछा भी जाता है, ठीक है। कांवर पक्षी अभ्यारण्य क्या है, बेगूसराय, ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। और कुशेश्वर पक्षी विहार, तो ये आपका कहाँ है, तो कुशेश्वर पक्षी विहार हो जाएगा आपका कहाँ पे, तो ये भी ध्यान रखिएगा, ये हाँ देख लीजिए थोड़ा सा ये गड़बड़ हो गया था। कुशेश्वर क्या हो जाएगा, ये आपका दरभंगा में, याद रखिएगा, ठीक है। कुशेश्वर कहाँ है, तो दरभंगा में। गोगाबिल पक्षी अभ्यारण्य क्या पर है, ये भी याद रखिएगा कटिहार में। कहाँ पर है, कटिहार में। तो ये है आपका देखिए सबसे महत्वपूर्ण एक और आ गया नागा नकटी डैम जो है सो ये पक्षी ये बना है अभी जस्ट पक्षी अभ्यारण्य है ये, ये आपका बना है जमुई में, ठीक है। नागा नकटी डैम यहाँ पर कहाँ पर बना है, तो जमुई में, याद रखिए। सुहियान पक्षी विहार कहाँ पर है, भोजपुर में। सुहियान कहाँ पर है, भोजपुर में। संजय गांधी जैविक उद्यान कहाँ पर है, तो पटना में। संजय गांधी जैविक उद्यान कहाँ पर है, पटना में। और हरिया हरियावारा हिरन पार्क कहाँ पर है, अररिया में। हरियावारा हिरन पार्क अररिया में। तो इन सब चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है।
आप देख रहे हैं SUCCESS KEY92। आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और सभी प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षा के साथ साथ यदि शिक्षा जगत की तमाम बड़ी खबर आप चाहते हैं सबसे पहले तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखा जरूर कीजिए और लाइक किया कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।